हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? अनीताज किचन एंड ब्लॉग्स में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम बनाएंगे matar pulao, जो सबको बहुत पसंद होते हैं, बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं, बच्चों को, बड़ों को, सबको। और आप इसको फटाफट बनाइए। इसको बनाने से क्या होता है ना, सब्जी बनाने का झंझट होता है और ना ही रोटी बनाने का काम बहुत ही आसान हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी ये बहुत ही सिंपल सी फटाफट से बनने वाली रेसिपी। मैंने चावल लिए हैं, बिल्कुल फ्रेश मटर लिए हैं और सब्जियों में देखें तो मैंने यहाँ पे आलू, प्याज, टमाटर और जो गाजर, हरी मिर्ची ली है। आप चाहो तो इसके अंदर और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हो, गोभी वगैरह जो आप चाहो वो। तो फटाफट से हम कुकर के अंदर डालेंगे घी। तो मैंने यहाँ पे देसी घी डाला है एक चम्मच के करीब और घी को अच्छे से मेल्ट होने के बाद में हम इसके अंदर डालेंगे आधी चम्मच के करीब राई दाना। बहुत अच्छा फ्लेवर देती है चावल के साथ। और अब हम आधी चम्मच के करीब इसके अंदर जीरा डाल देंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा जीरा भी। दोनों चीज़ों के हल्के ब्राउन होने के बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे हमने कटी हुई पूरी सब्जियां। जितनी सब्जियां हमें डालनी है डायरेक्ट इसके अंदर डाल दीजिए आप, जो भी सब्जियां आपको डालनी है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे आलू को, प्याज को, टमाटर को और जो गाजर ली है, हरी मिर्च ली है, सभी चीज़ें यहाँ पे डाल दी। टमाटर मैं बाद में डालूँगी दोनों चीज़ों, सभी चीज़ों को फ्राई करने के बाद में। और अब मैंने यहाँ पे क्या किया है, ये मटर डाल दिए हैं। मटर से बहुत ही अच्छे बनते हैं namkeen chawal. और मटर डालने से क्या होता है, दिखने में भी बहुत अच्छा होता है और जो चीज़ दिखने में अच्छी होती है खाने में उसका खाने में मन करता है सबका। तो अगर नहीं भी खाते, कई लोग सब्जियों से भागते हैं, तो आप इसको मटर डाल के दीजिए। फिर चाहे आप जो भी सब्जियां इसके अंदर डाल दीजिए वो फटाफट से चट कर देंगे। तो मसालों में देखिए तो थोड़ा सा आधी चम्मच के करीब डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ी सी डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर और नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और गैस का फ्लेम यहाँ पे कम ही रखेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब हम चावल डाल देंगे इसके अंदर वॉश करके और चावल को भी कर देंगे अच्छे से मिक्स। तो बस फ्रेंड्स, जो matar pulao है या फिर namkeen chawal है, बनाना बहुत आसान है और बहुत ही पूरा काम आसान कर देता है चावल बनाने में, मतलब पूरा काम आसान हो जाता है, बिल्कुल कोई भी झंझट नहीं रहता है इसमें और खा भी लेते हैं सब चाव से। तो इस सर्दी के मौसम में आप फटाफट से matar pulao बना के खुला खिला सकते हैं पूरी फैमिली को। तो ये देखिए हमने इसके अंदर हरे धनिया की कुछ पत्तियां भी डाल दी हैं। बस बहुत ही मतलब अच्छी खुशबू आती है हरे धनिया की पत्तियों से। तो पानी पे बात आती है, पानी हमें कितना डालना है, इसमें यहाँ पे गड़बड़ होती है सबके यहाँ पे चावल बनने में, लेकिन आज के बाद में आपको बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगी। आप सिर्फ पानी इतना ही डालिए इसके अंदर, चाहे जितने चावल बनाओ पानी उतना ही डालना है जितने कवर कर सके सभी चीज़ों, सभी चीज़ें मतलब अच्छे से डूब जाए। हमें सिर्फ इतने ही पानी डालना है इसके अंदर, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है।
अगर आप इस तरीके से पानी का ध्यान रखोगे तो आपके चावल है वो बहुत ही खिले खिले बनेंगे। बस कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं और सिर्फ दो सीटी लगवाएंगे हम यहाँ पे। चावल को हमें गलाना नहीं है, बस इसमें छोटी सी आप बात का ध्यान रखना है। टमाटर डाल, टमाटर भी मैंने डाल दिए थे और उसके बाद में ढक्कन लगा के दो सीटी लगवा ली है। दो सीटी के बाद में हम देखेंगे कि हमारे जो चावल हैं वो बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुके हैं और कितने साइज़ में देखिए कितने बड़े बड़े हो गए हैं। तो ये मैंने यहाँ पे बासमती चावल लिए थे। आप चाहो तो जो भी चावल आप घर में यूज़ में लेते हो वो चावल ले सकते हो, लेकिन बनाने का तरीका आप यही रखना, बहुत टेस्टी आपके चावल बनेंगे, matar pulao बनेंगे। तो फ्रेंड्स हमारे चटपटे और मज़ेदार से matar pulao बनके रेडी हो चुके हैं, जो बच्चों को बड़ों को सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो आप भी फटाफट से इस matar pulao की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मटर नहीं है तो आप आलू भी डाल के बना सकते हो, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी होते हैं। तो ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को करना सब्सक्राइब, बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि मेरी हर वीडियो आपके पास पहुंच जाए। और लाइक और कमेंट और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।